आप जानते हैं होगे कि पिछले कई दिनों से एशिया और यूरोप को जोडने वाले सुवेज नहर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कार्गो शिप M.V.Eva Given फसा हुआ था जिसकी लंबाई 400 मीटर है और जिसके ओपर करीबन 20,000 कंटेनर्स थे तो इतने दिनों से उसको निकालने के लिए बहुत सारी मशिनरी बगरे लगाया हुआ था उसके फसे रहने से हर दिन का 10 बिलियन डॉलर के ट्रेट का नुकसान हो रहा था पूरी नहर ब्लॉक हो गई थी क्योंकि ट्राफिक जाम हो गया था तो इतनी मशिनरी इतनी महनत इतनी टेक्नलोजी के बाद भी उसको नहीं निकाल पाए थे लेकिन आखिरकार वो काम सूपर मून ने कर दिखाया है इंजिनर्स का प्लानिंग सही साब इतुआ क्योंकि सूपर मून यानि की फुल मून के दोरान समंदर के अंदर बहुत ही उची उची लहरे उठती है तो उसी की वज़े से यह शिप फिर से त्यारने लगा और उसको वहां से निकाला गा है